दोनों मामलों में हत्यारे प्लान बना कर आए थे उन्हें मालूम था कि सुरक्षा नहीं है जुक कर प्रणाम करते हुए उन्होंने तुरंत प्राणगा तक हमला किया दोनों ही मामलों से किसी को अंदाज नहीं था कि ये हो सकता है 21 मई को पूर्व प्रधान मंत्री की पुन्यतिती होती है क्या आपको मालूम है कि देश के दो बड़े नेता ऐसे हुए जिनकी आजाद भारत में हत्या की गई हत्यारे ने उन्हें इससे पहले प्रणाम किया दोनों ही स्थितियों में इन नेताओं को अंदाज भी नहीं हुआ कि उन्हें प्रणाम करने के बाद अगला ही क्षण उनके लिए जानलेवा साबित होने जा रहा है पहला मामला महात्मा गांधी का है 31 जन्वरी 1948 का दिन था शाम के शून्य पांच बजने वाले थे महात्मा गांधी प्रार्थना सभा की ओर बढ़ रहे थे इसी दौरान एक युवक आता है और उन्हें प्रणाम करता है गांधी जी के साथ चल रही मनु उस युवक को परे युवक गांधी जी के सामने जुका ही हुआ था अचानक वह उठा और उसने वहां से पीछे हटते हुए पिस्तॉल को सामने किया और गांधी जी के सीने में दनादन तीन गोलियां दाग दी गांधी जी हेराम कहते हुए गिरे फिर कुछ ही समय में उन्होंने प्राण पखेरू छोड़ दिये गोडसे ने अदालत में फिर बताया कि उसने क्यों गांधी जी को जुक कर प्रणाम किया था जैसे जैसे मुकदमा आगे बढ़ा तो नाथुराम ने अदालत में बोलना शुरू किया उसने पूरी बात को धर्मियुद से जोड़ा उसने कई बार भगवत गीता को उद्धरित किया लोगों को अच्रश था कि वो गांधी को मारने से पहले उनके आगे जुका क्यों था गोडसे ने इसका जवाब यो दिया जैसे अरजुन ने पहले द्रोणाचार्य के चरणों में बान मार कर उन्हें प्रणाम किया फिर अगले बान से उनका वद किया वैसे ही उसने भी पहले गांधी जी को प्रणाम किया और फिर उन्हें मारा हाला कि नाथुराम ने जब गांधी जी को जुकते हुए प्रणाम किया तो उन्हें नमस्ते गांधी जी कहा गोडसे ने अपने भाशन में महाभारत के सभी युद्धाओं के नामों को बार बार दोहराया वो खुद को पौरानिक कथाओं से बाहर नहीं निकाल पा रहा थ विभाजन के बाद त्रासत खूनी खेल को भी वो एक काल्पनिक कुरुक्षेत्र में हुए युद्ध के रूप में देख रहा था जिसमें वो खुद अर्जुन था इसके बाद दूसरा वाक्या 33 साल पहले हुआ ये वाक्या राजीव गांधी के साथ हुआ 21 मई 1991 में राजीव गांधी चुनाव के दौरान प्रचार यात्रा पर थे वह उस दिन लेट थे रात में वह चन्नाई के करीब श्री पेराम बुदूर की सभा में भाशन के लिए पहुँचे जब वह वहां पहुँचे तो पहले से कुछ भेड इकट्थी थी अचानक दूसरे लोगों को पीछे छोड़ते हुए एक युवा लड़की आगे बड़ी उसने भी जुक कर राजीव गांधी को प्रणाम करने का उपक्रम किया राजीव गांधी उसे उठा ही रहे थे कि उसने अपनी पीठ में लगे बम का ट्रिगर दबा दिया तेज विसफोट हुआ उस युवा लड़की ने इसके जरिये राजीव गांधी की हत्या कर दी हालांकि इस विसफोट में 16 लोग और मारे गए थे इस लड़की का नाम धनू था उसने राजीव गांधी को प्रणाम इसलिए किया था ताकि जुकर पीठ में लगे बम से विसफोट कर सके कहना चाहिए कि दोनों ही मामलों में सुरक्षा में धील थी गांधी जी के आसपास जो सुरक्षा घेरा बनाया जाना चाहिए था वो नहीं था जबकि ये माना जा रहा था कि गांधी जी के प्राणों को खत्रा है हालांकि तब ग्रह मंत्रालय गांधी जी को सुरक्षा देना चाहता था लेकिन उन्होंने इसे लेने से साफ इंकार कर दिया था, दूसरे मामले में वीपी सिंग सरकार ने राहुल गांधी की सुरक्षा को वापस ले लिया था, उनके आसपास भी कोई सुरक्षा घेरा नहीं था। लिहाजा उनकी हत्या करना बहुत आसान हो गया था उनकी हत्या लिट्टे ने की थी और उसे मालूम था कि राजीव गांधी के पास सुरक्षा नहीं है लिहाजा उनके पास पहुचना बहुत आसान होगा